Hello students, welcome to IGNOU buddy. तो देखिए, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि आपके जून 2023 टर्म एंड एग्जाम result के नए अपडेट रोज़ाना पब्लिश हो रहे हैं और आज भी यानी कि 3 अगस्त के दिन इग्नू की तरफ से नया आपके जून 2023 का अपडेट आया है। तो यहाँ पर आप देख भी सकते हो 3 अगस्त 2023 का आपको स्टेटस भी पोर्टल पर मिलेगा। लेकिन जिन भी स्टूडेंट्स का result आता जा रहा है उन स्टूडेंट्स के मन में एक डाउट रहता है। पिछले साल भी हर साल स्टूडेंट्स के मन में डाउट रहता है कि जब भी उनका result आता है तो मान लीजिए आपके मार्क्स आपके result में 40 आए हैं, तो जब वो grade card में ऐड किए जाते हैं तो फिर वो 80 हो जाते हैं। तो आखिर ये क्या प्रॉब्लम है, क्या ये एक इशू है या फिर क्या इसके पीछे का कारण है, मैं आपको डिटेल में आज की इस वीडियो में बताऊंगा। आपके जो मार्क्स हैं वो डबल क्यों हो रहे हैं आपके grade card में, या फिर मार्क्स चेंज क्यों हो जाते हैं आपके grade card में। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देख लेना। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इग्नू से रिलेटेड हर अपडेट और इन्फॉर्मेशन के लिए IGNOU buddy चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। तो देखिए, इग्नू में जब भी आपके मार्क्स अपडेट होते हैं तो सबसे पहले तो आपको दिखा देता हूँ कि इग्नू में जो आपके मार्क्स अपडेट होते हैं वो इस तरह से होते हैं यहाँ पर। तो जैसे कि यहाँ आप देख सकते हो कि यहाँ पर 100 में से 58, 100 में से 53, 100 में से 47, फिर नीचे की तरफ जब आप आओगे तो 50 में से 35, इस तरह से आपके जो मार्क्स होते हैं result में उन्हें अपडेट किया जाता है। लेकिन जब ये मार्क्स आपके grade card में अपडेट होते हैं तो कुछ सब्जेक्ट्स के तो मार्क्स सेम अपडेट होते हैं, लेकिन कुछ सब्जेक्ट्स के मार्क्स को चेंज कर दिया जाता है। तो आखिर ऐसा क्यों होता है, मैं आपको बता देता हूँ उसका रीज़न क्या है। ये बिल्कुल सही है, आपके मार्क्स इतने ही आपके grade card में अपडेट होने चाहिए और जो उसमें जो डबल हुए हैं वो भी बिल्कुल ठीक हुआ है। तो वो होता क्यों है, इसके पीछे का पहले आपको रीज़न बता देता हूँ मैं। तो मान लीजिए आपके मार्क्स किसी सब्जेक्ट में 100 में से 40 आए हैं, तो आपके जो grade card है उसमें आपके मार्क्स 100 में से 40 ही आपके अपडेट होंगे। या फिर मान लीजिए किसी सब्जेक्ट में आपके मार्क्स 70 में से 56 आए हैं, क्योंकि 70 मार्क्स का भी पेपर होता है इग्नू में, तो जब आपके मार्क्स आपके grade card में अपडेट होंगे तो वो 80 होंगे। ऐसा क्यों है मैं आपको बताऊंगा। अगर मान लीजिए आपके मार्क्स 50 में से 40 होते हैं तो आपके grade card में जब वो मार्क्स अपडेट होंगे तो फिर वो 80 हो जाएंगे। ऐसा इसलिए होता है, जब भी आपके मार्क्स आपके grade card में अपडेट होते हैं, जब भी आपके मार्क्स आपके grade card में अपडेट किए जाते हैं तो वो मार्क्स आपके 100 में से किए जाते हैं। तो मान लीजिए अगर आपके मार्क्स 50 में से 40 हैं तो वो 100 में से 80 हो जाएंगे, यानी कि 40 का डबल 80 हो जाएगा और 50 का डबल 100, यानी कि 100 में से 80 मार्क्स। अगर आपके मार्क्स 70 में से 56 आते हैं तो आपके मार्क्स जब grade card में अपडेट होंगे तो वो 100 में से 80 हो जाएंगे। अगर 70 में से 56 है तो 56 70 का 80 परसेंट है। तो इसी तरह से 100 में से वो 80 मार्क्स आपके grade card में अपडेट होंगे। तो जितने भी मार्क्स आपके grade card में अपडेट होते हैं, चाहे आपका मार्क्स, चाहे आपका जो एग्जाम है वो 50 मार्क्स का है, चाहे फिर वो 70 मार्क्स का है, चाहे फिर वो 100 मार्क्स का है। 100 का है तो चेंज नहीं होंगे, 70 का है या 50 का है तो वो चेंज होकर 100 में से आपको मार्क्स यहाँ पर अपडेट होते हैं। क्योंकि जब आपके मार्क्स यहाँ पर अपडेट होते हैं तो आप जब अपना परसेंटेज को कैलकुलेट करते हो तो वो यहीं से करते हो। तो इसीलिए जो आपके मार्क्स हैं इग्नू में, grade card में आपके हमेशा 100 में से ही अपडेट होते हैं। आप देख लेना अपने grade card में भी सारे मार्क्स आपके 100 में से ही होंगे। तो ये कंफ्यूजन काफ़ी स्टूडेंट्स के मन में रहता है कि आखिर ऐसा क्यों है, मार्क्स क्यों चेंज हो रहे हैं, डबल क्यों हो जाते हैं मार्क्स, जब भी उनके मार्क्स 40 होते हैं तो उसमें 80 क्यों जाते हैं। तो I hope आपको ये डाउट क्लियर हो गया होगा कि ऐसा क्यों होता है, क्योंकि आपके मार्क्स को grade card में 100 में से कंसीडर किया जाता है, इसीलिए आपके मार्क्स उतने ही आए हैं लेकिन उसको 100 में से मान लिया गया है, इसीलिए आपके मार्क्स grade card में 100 में से दिए जाते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी है, अगर आपका डाउट क्लियर हो गया है तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक करना और इग्नू से रिलेटेड हर अपडेट और इन्फॉर्मेशन के लिए IGNOU buddy चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। So thanks for watching this video, thank you so much.